वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते तुसी वेख रहे हो कथा गुर्बानी विचार संगर जी एक वार एक फकीर सी उन्हें जिंदगी विचे करे कोई पाप नहीं सी कीता सारी उमर जदों तों उसने सुर्थ संबाली संता ना देहा बिर्द अवस्था हो गई ते अवस्था अईनी मस्तनी हो गई के ओदे आँ अकाल पुर्ख नालसिदियां करना होन लग पैना ते जदों राबनालसिदियां करना होन लग पैना ता लोग को सनू पागल समझन लग पैने क्योंकि ओहो इस लोग दा रहिंदा ही नहीं तिर एक वार राजे दी रियास्त विच गया ते राजे दे सपाईया ने उसनू फड़ लिया उनू पुछ दे कुछ सी ते उ दसदा कुछ सी इस करके राजे दे सपाईया नू लगा कि ए बन्दा जसूस है सिपाईया ने उसनू फड़ के राजे को ले गए राजे ने सवाल कीता कि तू किसनू पुछ के मेरी रियास्त वे चाया है फकीर कहन लगा भी राजा तेरी केड़ी रियास्त सारिया थावाते सादू संतादा ही राज हुंदा है इत्थे भी मेरा ही राज है और राजा बड़ा हरान होया ए बंदा बड़ा जीव है मैं पुछ दा कोज हां ते ए दस दा कोज हो औरे गुस्से विचा के राजे ने हुकम दिता के इस बंदे नू काल कोठडी वेच कैद कर दिता जावे राजे ने हुकम अनसार फकीर नू काल कोठडी वेच जआ कैद कर दिता गया फकीर रबजी नू कहन लगा रबजी मैं ते कोई पाप कीता ही नहीं सारी उमर साधुहा संता नाल कर दिती है सारी उमर सेवा कीती है ताड़ी फेर अज़ा के में रब जी कहीं दे सजा तेरी बहुत वड़ी सी पर तू कदे कोई माड़ा कम नहीं किता इस करके तेनू काल को थड़ी विच ही कैद कीता गया है तू छेती ही बार आ जावेंगा इस सजा भी तेनू तेरे हंकार करके मिली है तू हंकार आ गया सी कि हर थां ते तेरा राज होएगा तेरे हंकार नो तोड़न लई ते नुए सजा मिलने जरूरी सी फकीर हाथ जोड के सजा कबूल कर लेंदा है ते रब जी को लो माफी मंग लेंदा है वाहिगरो जी का खलसा वाहिगरो जी की फते